हाई एवरीवन सशी कालची सारय नों वेलकम है शिदाड इस चानल दे फ्रेंट सच्चती चो लेटेस्ट न्यूज है डाट इस रिगार्डिंग सीट पेपर वन के पेपर वन जो है उधे विछ बीएड कैंडिडेट्स नो भी एंट्री मिल चुकी है उन बीएड विए उस वास्ते अपलाई कार सकते ने ते के वी एस तिया जो पोस्टा ने उधा विधा नू पता है कि विछ वी बीएड कैंडिडेट्स चो ने एज प्राइमरी टीचर पॉइंट हो सकते ने तो उस वास्ते होन सीटेट वास्ते वी एलिजिबल कार देता गया वान टू पेपर टू तो बाद पेपर वास्ते वी एपलाई करना बीएड कैंडिडेट्स ने ता ओं करेक्शन कि ददा करन किस तरह होन करेक्शन होन गया ते जिनना ने नियू रिजिस्ट्रेशन करनी है हले मतलब जिनना ने सिर्फ पेपर वान नहीं पर नापी एड़ वाल याने कि मैं कर सकते ने सो नोटीस जो की आया है सी बीए सी दोवी में तो अन्नू दिखा दिननी है वाट उस तो पहला ची मैं तो अंदसना चाहांगी के करेक्शन किस तरह होन गया या फिर जिननने ने नियूली अप्लाई करना है ते साइट ते की की अपडेट्स हो चुकिया न सारा हुन में तो नोट दिखाने है तो हेर यू कन सी ची मैं साइट ओपन कीती हुई है सीट डॉट निक डॉट इन दी ऑनलाइन अप्लिकेशन फॉर्म जो है ओ मैं खोल लिया होया पर्सनल डिटेल से विच अगल तुसी देखो ता फॉर्थ कॉलम जो है एपलाइंग फॉ और उथे मैं फिल किता पेपर वन क्लास वान टू फाइव ते बिनिमूम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन्स फॉर्थ क्लासीज एक गिवन ने साइड ते तुसी देख सकते हो सीनियर सेगेंटरी विद एट लिस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए दा फॉर्ट बस कंडिशन सेम हो ही है कि सिक्स मंथ ब्रिज कोर्स इन एलिमेंटरी एजुकेशन जो है ओथा नुकरना पहेगा विदिन टू यर्ज ऑफ सच अपॉइंटमेंट अज प्राइमरी टीचर तो नाव यू एपलाई फॉर देस एथे तुसी अपना 6th कॉलम जो है ओफिल करों इस थे जिर्नन ने करनी है कार साख देने करेक्शन वाले आ दावी में 10 दीन ही यां किस तरह हूं करेक्शंद कार साख देने दोनों पेपर अगर पर नेने तन जो एक है कुई क्क एक्या जो नोटीच हैmee मेंडमेंट इन इन 11 एलिछिबिल्ट क्राइटीरिया इनडर्वां दिता ता करके उनने उदो जो बीएड वले सी उननों लिजबल नहीं किता सी बाट हुन NCTE ने रिटन दे विच दे दिता है ते ना दा जो डे बिफोर येस्टरड़े है ना दा कोट दे विच केस जो सी ओवी सॉल हो गया सो इस करके हुन इननने बीएड वले अन्वेंटरी दे दिती है 6.1 दे विच तुसी चेक कर सकते हो चाहिए लास्ट ते ग्रैजुएशन विद एट लिस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स दे कैंडिडेट्स दोस हूँ पास्ट बीएड एड और अल्रडी एप्लाई फर पेप दे दो रांची तुसी है नों सही करना अपनिया एप्लिकेशन नों एक्स्टेंडर तिल 15 सम्तंबर पहला सी छे तो दस तक तुसी करेक्शन कार सकते सी अगर कोई वी तो डिगलती होई है फॉर्म देविच बट होन तुसी 6 स्तंबर तो लेके 15 स्तंबर तक जो है तुसी कर सकते हो बाइड रिमिटिंग निसेसरी डिफ्रेंस इन फी आस स्टेटर इन दा सीट है 2018 कि जो भी थो डिबांडी फीज है बाकी दियो तुसी पे कार कि अपने एजो क्रेक्शन नियों फॉर्म देविच कार सकते हो छे तो लेके 15 स्तंबर तक ते डिफ्रेंस ओफ फीजो है हो तुसी पे करना है आप टू अठारा स्तंबर विफोर थी थर्टी पीम ठूइच लान और डेबिट और क्रेडिट कार ठीक है जी ते एक गाले वी जान रख्यों कि अगर तुसी एक पेपर देंदे हो तो मैंनों प्रॉपर ली याद नी शायद 700 फीज है अगर दो दिन न जो कलेक्टिव फीज लगनी से सिर्फ हो जो डिफ्रेंस बच्छा ओही फीज पीज करें हो पूरी जो है फीज तुसी नहीं पेए करनी हों ठीक है जी तो अगर फिर वित होंद कोई क्वेरीज है तो तुसी मैंनों पोच साकते हो कमेंट बॉक्स दे विच कमेंट कारके ते एदी जो होन एक त्यान रखन वाली गाल है कि जी बीएड वाले कैंडिडेट्स ने अपनी पेपर वांदी त्यारी जो है ओवी खिच के रखन क्योंकि पेपर वांदे विच तोड़ा मैंथ ईवीएस वगेरा कवर हुंदा ते नाल दी नाल तुसी के वीएस पी आर्टी द तो अगर वीडियो अच्छी लगी होएत अच्छी लाइक ते सब्सक्राइब जरूर करें ते बाके अनाल भी शेयर करें थैंक यू ची थैंक्स फो वाचिंग